नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि जो अपने नेशन टॉक वाले भाई हैं धीमन साहब, उनके वीडियोस पे मैं एक सीरीज लेकर आया हूं। तो बोला था लेकर आने को, तो एक वीडियो मैं दे चुका हूं और दूसरा वीडियो ये आ गया है कि Indian Muslim reply Pakistan part 2। तो अनुज भाई बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं धीमन भाई आप, और इसी तरह आप काम करते रहिए। और भाई इनके चैनल को आप लोग जाइए, देखिए, कंटेंट पसंद आए तो सपोर्ट करिए, सब्सक्राइब करिए। तो चलिए देखते हैं भाई कि पार्ट 2 में मुसलमान जो है वो पाकिस्तानी मुसलमानों को आ, क्या जवाब दे रहे हैं, जिन्हें लगता है कि जी भारत में तो मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, भारत में मुसलमानों को राइट्स नहीं है, उन्हें तो मारा जाता है, पीटा जाता है, कुछ भी नहीं करने दिया जाता। तो चलिए देखते हैं।
क्या नाम है जी?
मुझे मौलाना जाहिद अली निज़ामी कहते हैं। मोहल्ला कटरा में एक मदरसा इस्लामी अंसारुल उलूम, पचहत्तर साल पुराना इदारा, उसका मैं प्रिंसिपल हूँ। और आगे क्या पूछना चाहते हैं?
पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं शहबाज शरीफ, उन्होंने एक बयान दिया है कि भारत के मुसलमान सुरक्षित नहीं है, उनको पाकिस्तान चले आना चाहिए।
मैं उनके इस बयान से मुत्तफ़िक नहीं हूँ और हमारा हिंदुस्तान अमन और चैन का गहवारा है। हम अपने मुल्क हिंदुस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह खुश हैं और सुरक्षित हैं।
वो तो ये कह रहे हैं, वहाँ की जो जनता का इंटरव्यू देखेंगे आप, आप देखेंगे या मैंने जो देखा है, वो लोग जो इंडियन मुस्लिम हैं उनको इंडियन मानते ही नहीं हैं। उनका इंडियन का मतलब होता है हिंदू। क्या कहना चाहेंगे उनसे?
ऐसा नहीं है, उनके कहने से वो कोई खुदा रसूल नहीं है। उनके कहने से ये ऐसा नहीं होगा। जिसको अल्लाह उसका रसूल मुसलमान मानता वही मुसलमान है, और जो अल्लाह और रसूल के कानून पे अमल करते हैं वही मुसलमान हैं। जो इस्लाम के कानून को फॉलो करते हैं, उसके दायरे में रहते हैं, वो मुसलमान हैं। जो दायरे से अलग हो जाते हैं वो मुतशद्दिद इंसान हैं।
नहीं, मैंने ये कहा कि पाकिस्तान के लोग जब इंडिया की बात करते हैं तो उनको लगता है कि इंडिया में सिर्फ हिंदू ही रहते हैं, मुसलमान का उनके पास जिक्र ही नहीं आता उनके मन में, उनको लगता है बहुत कम है। वो आपको वो बेसिकली हम कहें वो इंडियन मुसलमान को इंडियन मानते ही नहीं है। इस पर क्या कहना चाहेंगे?
उनकी पाकिस्तान में जितनी तादाद है उससे ज़्यादा हमारे सूबा उत्तर प्रदेश में मुसलमानों की तादाद है। वो कौन होते हैं ये राय कायम करने वाले? हम उनकी राय से मुत्तफ़िक नहीं हैं।
वो कहते हैं कि भारत के अंदर जो मुसलमान है वो नमाज नहीं पढ़ सकता है, हालांकि हम अभी मस्जिद के सामने ही खड़े हैं और आप लोग नमाज पढ़ के निकले हैं। और उनका ये मानना है, वो लोग ये कहते हैं कि हिंदू जो है बहुत कट्टर होते हैं, वो सब मुसलमानों को ख़त्म कर देंगे भारत में।
ऐसा नहीं है। बाज़ हिंदू जो कट्टर हैं, कट्टरवादी का काम करते हैं, उसमें चंद लोगों का मुझे नाम भी मालूम है, इस वक्त वो नाम लेना मुनासिब नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह अभी मैं मस्जिद से निकला हूँ और मस्जिद में मैंने ईद मीलादुन्नबी पे बहुत बेहतरीन तकरीर की है। लोगों को मैंने बताया है हिंदुस्तान अमन शांति का गहवारा है। अल्लाह पाक हमारे मुल्क हिंदुस्तान में अमन व अमान अता करे और अमन व अमान के साथ सभी लोग जीते हैं और पनपते रहते हैं।
नहीं, कुछ लोग तो हर एक कंट्री में होते हैं, वो चाहे जहाँ एक ही कम्युनिटी रहती हो, चाहे वो हिंदू रहता हो चाहे मुस्लिम रहता हो, कुछ लोग तो उंगलीबाजी करने वाले तो हर कंट्री में मिल जाएंगे आपको, आपके मोहल्ले में मिल जाएंगे दो चार लोग जो आप लोगों की बात से एग्री नहीं करते हैं या हम लोगों की बात से एग्री नहीं करते हैं।
आपको अल्लाह पाक ने अक्ल सलीम अता की है, इतना जानते हैं कि एक माँ बाप के दो बेटे होते हैं, एक वहाबी होता है, एक सुन्नी हो जाता है, एक अमीर होता है, एक गरीब हो जाता है, एक दहशतगर्द बन जाता है, एक शरीफ हो जाता है। इसको कहाँ तक देखते रहेंगे?
हाँ। क्या कहना चाहेंगे आप?
जी, हज़रत ने जो कहा बिल्कुल सही कहा और यहाँ के मुसलमान जो है आराम से रह रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है और जिन्होंने इस तरह का बयान दिया है तो उनसे गुजारिश है अगर इस तरह का बयान ना दें तो ज़्यादा बेहतर है।
कहीं ना कहीं पाकिस्तान के लोग भारत की जो शांति है उसको भंग करने का काम कर रहे हैं क्या?
जी बिल्कुल,
कैसे?
इस तरह के बयान देकर।
क्या नाम है भाई?
अजीज़ अहमद अज्जू, राष्ट्रीय सहारा देखते हैं प्रेस में।
क्या करते प्रेस में? क्या मतलब पत्रकार है?
जी जी जी।
चलिए पत्रकार हैं तो आप बहुत अच्छे से क्वेश्चंस का जवाब देंगे। और सुनिए, अगर आप लोग पाकिस्तान की कोई देख रहे हैं, अगर आपको डाउट लग रहा है तो आप इनका नाम सर्च कर सकते हैं, क्योंकि आप लोग एक बोलते रहते हैं comment में ना कि ये दबाव में बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, पैसा लेके बोल रहे हैं।
ये बात है, ये धीमन भाई ने बिल्कुल सही बात कही है। मैं इतने सारे देख चुका हूँ, जब ऐसी बातें आती है ना कि जी इंडिया के तो मुसलमान ऐसे करें, नहीं नहीं जी उनको तो धमकाया जाता है, कैसे कोई बोलेगा जब आप कनपट्टी पे बंदूक रखोगे। ये पाकिस्तान के लोगों की बड़ी आम है। तो सुन लीजिए भाई, देख लीजिए।
ठीक है, कहा ना
जी जी बिल्कुल सही कहा।
भाई, पाकिस्तान के जो लोग हैं उनको लगता है कि भारत के जो मुसलमान हैं सुरक्षित नहीं हैं, यहाँ पर आप नमाज नहीं पढ़ सकते, धार्मिक चीज़ें नहीं कर सकते, हिंदू आपको ख़त्म कर देंगे। बहुत सारी ऐसे चीज़ें हैं जो पाकिस्तान के लोगों की, लोगों को बताई जाती है, वहाँ की मीडिया बताती है।
ये उन लोगों से मैं पहला सवाल मैं पूछना चाहता हूँ कि वहाँ के मुसलमानों से ये किसने कह दिया कि हम लोग यहाँ परेशान हैं, नमाज नहीं पढ़ पाते हैं, यहाँ का हमको हिंदू मारा, ये किसने कह दिया उन लोगों से?
ये वहाँ की मीडिया और जो वहाँ के सोशल मीडिया है वो उन लोगों को।
नहीं, बिल्कुल गलत है। पहले अपने गिरेबान में झांके और हमारे मुल्क में झांकने की कोशिश न करें। हमारे मुल्क में झांकेंगे तो ये ठीक नहीं होगा, क्योंकि हम मुसलमान यहाँ के लिए जान देते हैं और जान देते रहेंगे। उनकी हैसियत नहीं कि हमारे यहाँ झांकें, हमारे निजी मामलों में बोलें। हम पूर्णतया स्वतंत्र हैं और हमारे भारत में हर तरीके की आज़ादी है। ये आरोप लगाना उनको किसने हक दिया है? ये बिल्कुल गलत है, हंड्रेड परसेंट गलत सवाल उन लोगों ने किया है। हम लोग हर हाल में खुश हैं यहाँ और बेहतरीन तरीके से ज़िंदगी जीते हैं। यहाँ पर कौमी यकजहती के बारे में मिसाल हिंदुस्तान की है। ये वो लोग नज़र लगाना चाहते हैं, उनकी बात नहीं चलेगी।
अच्छा, वो ये भी एक चीज़ कहते हैं कि हिंदू मुसलमान कभी साथ में नहीं रह सकते हैं, क्योंकि वो उनका जो मुल्क बना था दो कौमी नज़रिए बना था, मतलब हिंदू मुसलमान के ऊपर बना था। शायद वही थ्योरी साबित करने के लिए वो हमेशा भारत के ऊपर आरोप लगाते रहते हैं कि भारत में हिंदू मुसलमान साथ में नहीं रहते हैं, यहाँ पर मुसलमानों को दबाया जाता है।
नहीं, एकदम गलत बात है। हमारे यहाँ देखिए भारत का संविधान है, हम लोग आपस में रहते हैं मिलजुल कर, गंगा जमुनी तहजीब के दायरे में हम लोग जीते हैं। उनसे हमारे देश से कोई लेना देना नहीं और हमारे मुल्क को उनको बात भी नहीं करनी चाहिए।
अच्छा, आप चाइना के बारे में कुछ जानते हैं कि वहाँ के जो मुसलमान हैं किस कंडीशन में रहते हैं?
वो आप हमारे मुल्क की हम जानते हैं कि हम लोग बादशाह की तरह ज़िंदगी गुजारते हैं।
अच्छा, हम
और हम यहाँ की सरकार और सबको धन्यवाद। और हिंदू हमारा भाई है, वो हमको कांधा देता है और कब्रिस्तान भी साथ में लेके जाता है। मैं ऐसे लोगों को कतई नहीं छोड़ सकता।
जो प्रधानमंत्री हैं वो बोल रहे हैं कि भारत के मुसलमान सुरक्षित नहीं हैं, उनको क्या कहना चाहेंगे पाकिस्तान के प्रधानमंत्री?
क्या कहना उनसे बस यही कहना चाहेंगे हम कि वो यहाँ आके अगर अगर अपने आप को सुरक्षित महसूस ना करे तो हिंदुस्तान में आके बस जाए।
अच्छा, हम जो बातें कर रहे हैं तो ये लोग जब वीडियो देखेंगे तो ये कहेंगे कि हमने आपको पैसे दे के या डरा के धमका के कुछ बुलवाया है, तो उनसे क्या भैया आप ऐसा कुछ हुआ है क्या?
नहीं, ऐसा तो नहीं हुआ है। अगर ऐसा होता ना तो हमारे खाते में पंद्रह लाख रुपए आगे होते।
और वो तो कह रहे हैं कि मतलब मानेंगे हम आप, ये एक वीडियो वायरल हुआ था पाकिस्तान के अंदर भारत के मुसलमानों का, तो उन्होंने कह दिया कि दाढ़ी और ये सब मेकअप करके बात कर रहे हैं, ओरिजिनल मुसलमान है ही नहीं।
नहीं, ये गलत है, ऐसा कुछ नहीं। हमारे देखे क्या मेकअप वगैरह लगा हुआ है क्या?
आ जाओ। क्या नाम है भाई आप?
मोहम्मद अदनान।
यहाँ भारत के अंदर आप सुरक्षित हैं, कोई दिक्कत तो नहीं?
अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सुरक्षित हैं।
पाकिस्तान के तो लोग कहते हैं कि भारत के मुसलमान सुरक्षित ही नहीं है।
अरे पाकिस्तान के कहें कहें मगर हम तो सुरक्षित हैं अपनी जगह, उनसे हमसे क्या मतलब है।
उनको बोल दीजिए कि हम सुरक्षित।
अल्हम्दुलिल्लाह हम सुरक्षित हैं, वो अपनी चिंता करें, हम तो अपनी सुरक्षित हैं।
क्या नाम है भाई?
फैज़।
क्या करते हैं?
जी, मैं वैसे तो प्रोफेशन से लॉयर हूँ, वकील हूँ।
अभी हाल में प्रधानमंत्री थे पाकिस्तान के हैं अभी, उन्होंने एक बयान दिया था कि भारत के मुसलमान सुरक्षित नहीं हैं, तो आप क्या कहना चाहेंगे इसके?
भाई इस पे मैं ये कहना चाहूँगा कि भारत के मुसलमान क्यों नहीं सुरक्षित हैं? हम लोग यहाँ पे रह रहे हैं, बाई बर्थ रह रहे हैं, आज तक तो कोई दिक्कत नहीं हुई। हाँ, थोड़ा सा बीच में माहौल, क्योंकि आप को भी पता होगा कि हर देश में अलग अलग तरीके के लोग हैं, ठीक है, हर देश में और सब अलग अलग कहने वाले लोग हैं, सुनने वाले लोग हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है।
वो तो हर देश
यहाँ पे बहुत ही अच्छा माहौल है अभी और सब कुछ अच्छे से है, कोई ऐसी परेशानी तो नहीं है। और इस पे मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि थोड़ा एजुकेशन जो हमारा यहाँ पे है, लेवल ऑफ एजुकेशन अगर आपका अच्छा है तो आपको ये क्वेश्चन पूछने की या बताने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि
भाई मैं ये मैं नहीं पूछ रहा हूँ, मैं पाकिस्तान के जो लोग बोल रहे हैं मैं उनको, भाई हम रहते हैं, हम लोग तो साथ में रहते हैं, हम लोग को पता है, लेकिन जो पाकिस्तान के मैक्सिमम लोगों का ये मानना है कि जो यहाँ का मुसलमान है वो नमाज नहीं पढ़ सकता है, धार्मिक जो त्यौहार होते हैं वो नहीं मना सकता है, धार्मिक आज़ाद नहीं, जैसे आप खड़े होकर बात करें, उनका मानना है कि ऐसे कोई मुसलमान भारत में बात कर ही नहीं सकता, यहाँ के जो हिंदू हैं वो सब ख़त्म कर देंगे मुसलमानों को, ऐसा लगता है उन लोगों को।
नहीं, जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि हमारे देश में संविधान जो है, देश का संविधान है वो सर्वोपरि है, that is supreme, that is the most secret document which imparts the citizen certain rights, like आपका right to equality, right to freedom, right to defence, right to religion, right to education. तो ये जब हमारा संविधान हमको ये सारी छूट देता है, जब मैं ये बात तब कहूँगा जब ये संविधान को कोई बदलेगा। अगर ये चीज़ बदली जाएंगी, इनमें कोई चेंजेस कहेंगे तो मैं एक बार कहूँगा कि हाँ अब कुछ संकेत अच्छा नहीं है। लेकिन जब हमको संविधान हमारा सब कुछ दे रहा है, राइट टू रिलीजन दे रहा है, आपको जो रिलीजन आपको पसंद है आप उसमें जाइए, आप राइट टू एजुकेट, आपको जो पढ़ना है आपको पढ़िए। तो जब हमको हमारा संविधान ही इन सब चीज़ों की छूट दे रहा है तो हम किसी दूसरे पर विश्वास क्यों करें? हम तो अपने उससे तो ऊपर नहीं है, चाहे आपके लिए चाहे हमारे लिए, संविधान से तो बड़ा कुछ नहीं है। तो इसलिए मैं ये आ, लोग अपना सत्ता की रोटियां सेकने के लिए जो भी बातें करें, चाहे वहाँ पे चाहे यहाँ पे, लेकिन मेरे हिसाब से ऐसा कोई इशू नहीं है।
पॉलिटिकल एजेंडा है।
देखिए, यही बात मैं हमेशा कहता हूं। देखिए, इस फ्रेम में एक हिंदू एक मुसलमान खड़ा है और भारत के संविधान के मुताबिक इन दोनों को बराबर का हक है, वो चाहे किसी भी चीज में हो, बराबर का हक है, वो चाहे कुछ भी हो, एक जैसे हक है। लेकिन यही फ्रेम अगर पाकिस्तान में हो, एक मुसलमान और एक हिंदू खड़ा हो, तो उसमें फर्क है। वहां का हिंदू वहां का पीएम नहीं बन सकता, भारत का मुसलमान बन सकता है। वहां का पाकिस्तान का हिंदू वहां पे army chief, navy chief, air force chief नहीं बन सकता, भारत का मुसलमान बन सकता है। यहाँ का जो पाकिस्तान का जो हिंदू है वो वहां पे चीफ मिनिस्टर नहीं बन सकता, वो इलेक्शन कमिश्नर नहीं बन सकता, वो पुलिस चीफ नहीं बन सकता, भारत का मुसलमान बन सकता है। ये बहुत बड़ा फर्क है। ये जो राइट टू इक्वालिटी है ना, ये होती है असल इक्वालिटी। आप लोगों ने वहां पे फर्क कर रखा है। आप अपने आप को सुप्रीम बताते हो, जो नॉन मुस्लिम है उनको आप कहते हो कि नहीं आप ये तो बन ही नहीं सकते, आप कर ही नहीं सकते, आपको कानूनन आपको अधिकार नहीं। ये फर्क है जो मैं कहना चाहता हूं, हमेशा अपनी वीडियोस में कहता हूं।
जो पाकिस्तान के लोग भ्रमित हैं, उनको लगता है कि ये सारी चीज़ें यहाँ होती हैं, उनके उनसे आप क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। हम लोग यहाँ पे रहते हैं, हम लोग नमाज़ भी पढ़ते हैं, हम लोग ईद भी मनाते हैं, बकरीद भी मनाते हैं, और हिंदू मुसलमान यहाँ बहुत भाईचारे से रहते हैं, बहुत प्रेम से रहते हैं, और आज से नहीं काफ़ी समय से रह रहे हैं। बीच में कुछ ऐसे जो अराजक तत्व होते हैं कि जो एक दूरियाँ बनाना चाहते हैं, और उन्होंने बनाई भी दूरियाँ, चाहे वो अब सत्ता के लिए कह लीजिए, चाहे वो अपने वो किसी भी मकसद के लिए वो ऐसा करना चाहते हैं, लेकिन जो हमारी यहाँ की इंडियन गवर्नमेंट है और सरकार है वो उन चीज़ों पे हमेशा हावी पड़ी है और कभी ऐसा होने नहीं पाया है और ना ही आगे होगा।
बेसिकली हम इंडियंस लोग हावी पड़ते हैं, कभी कभी गवर्नमेंट में थोड़ा बहुत बहकती है, लेकिन हमारा भाईचारा इतना मजबूत है कि कभी वो
भाईचारा हमारा भाईचारा इतना मजबूत है और आज का नहीं है, बहुत पुराना है, तो वो कभी उसमें कभी कमी नहीं आएगी मेरे हिसाब।
मोहम्मद फैज़ान।
पाकिस्तान के लोग कहते हैं भारत का मुसलमान सुरक्षित नहीं है।
भारत का मुसलमान सुरक्षित भी है, अल्हम्दुलिल्लाह सरकार गरीब नवाज़ के फैज़ान से जो है वो बहुत अच्छा खुशहाल भी है, ठीक है। वो अपनी फ़िक्र करें, हमारी फ़िक्र ना करें।
अच्छा जे सुनिए, जैसा कि आप जानते हैं पाकिस्तान जो बना था दो कौमी नज़रिए के ऊपर बना था, तो उनका ये मानना है कि हिंदू मुस्लिम कभी साथ रह ही नहीं सकते हैं।
देखिए ये तो सियासत है, ठीक है, सियासत का काम ही यही है कि हिंदू मुसलमान कराना बस, और कुछ नहीं, ठीक। हिंदू मुसलमान, आप भी हिंदू हैं, मैं मुसलमान हूँ, आप साथ में खड़े नहीं खड़े, मैं खड़ा हूँ, मैं इंटरव्यू दे रहा हूँ नहीं दे रहा हूँ, आप आप मुझसे हिंदू हैं
नहीं, हम तो जानते हैं, हम तो भारतीय हैं, हम लोग तो जानते हैं, उनको बताइए, आप उधर देख के पाकिस्तान के लोग देख रहे हैं उनको बताइए।
आप? अरे भाई पाकिस्तान के लोग देखिए, अब यहीं देख लीजिए आप, छोटा सा एग्जाम्पल, जैसे ये हिंदू हैं, मैं मुसलमान हूँ, इनको आप दिखाइए, एक मिनट कैमरा चचा तुम पकड़ लो, ये देखिए सामने खड़े जो फोटो निकाल रहे हैं ये भी हिंदू हैं, ठीक है। अब ये भाईचारा नहीं है तो क्या है? अब इनसे बातचीत कर रहे हैं, ख्यालात अपने बता रहे हैं, तो ये भाईचारा ही तो कहा जाएगा इसको, और क्या कहा जाएगा भाई। और जब तक इंशाअल्लाह ताला हम लोग बुजुर्गान दीन का दामन थामे रहेंगे, जब तक इंशाअल्लाह ताला कोई ख़तरे में आ ही नहीं सकते। सरकार गरीब नवाज़ का बहुत बड़ा करम है, गौसे आज़म की बहुत बड़ी नज़र इनायत है, ठीक है भाई।
धन्यवाद। क्या नाम है भाई?
दानिश खान नाम है हमारा।
भाई हमारा एक देश है, पड़ोसी देश है, वहाँ के लोगों का ये मानना है कि जो भारत के अंदर मुस्लिम रहते हैं वो आज़ाद नहीं है, वो हिंदुओं के गुलाम है।
देखिए, ये उनकी तुच्छ मानसिकता के ऊपर मैं बहुत बड़ा शोक प्रकट करता हूँ कि इस तरह की तुच्छ मानसिकता लेके वहाँ पर के लोग बैठे हुए हैं। निंदनीय है ये उनका विवाद, जो बयान आया है बहुत ही विवादित और निंदनीय है। उनको हमारे पड़ोसी मुल्क भारत से ये देखना चाहिए कि पड़ोसी मुल्क भारत हमारा कितनी तेज़ी से ग्रोथ कर रहा है। देश छोड़िए, विदेशों में हमारे देश की चर्चा हो रही है। बड़ी बड़ी मिसाइलें हम लोग अपने खुद देश की बना रहे हैं। हमारे मिसाइल मैन अब्दुल कलाम जी जो दे के गए हुनर, आज उन्हीं के हुनर के ऊपर चलते हुए जिस तरीके से भारत विश्व शक्ति बनने के बिल्कुल कगार पर है और आगे ऊपर वाला चाहेगा तो विश्व शक्ति भी बनेगा। कोई गुलाम नहीं है। भारत के अंदर मुसलमानों की स्थिति पहले से अच्छी हो गई है, डेवलप हो रहे हैं, शिक्षा पा रहे हैं, बच्चों को शिक्षित कर रहे हैं। और मैं यहाँ पर का कारोबारी हूँ, मैं अपने को कहीं से असुरक्षित महसूस नहीं करता हूँ। बढ़िया व्यापार कर रहा हूँ, टर्नओवर मेरा बढ़िया है, ईमानदारी से व्यापार करता हूँ। और ये मेरी सोच है कि भारत के मुसलमान व्यापारियों से बगल वाले देश को सीखना चाहिए कि जिस हिसाब से ईमानदारी से काम कर रहे हैं, आप लोग भी ईमानदारी से काम करिए और आगे बढ़िए। इस तरह की तुच्छ मानसिकता लेके अगर आप रहेंगे तो कहाँ आगे बढ़ पाएंगे आप लोग।
पाकिस्तान के लोगों का ये मानना है कि भारत के जो मुसलमान हैं वो नमाज नहीं पढ़ सकते हैं, रोज़े नहीं रख सकते हैं, ठीक है, धार्मिक मतलब जैसे हम लोग आराम से बात कर रहे हैं, ऐसे हिंदुओं के सामने बात नहीं कर सकते, हिंदू बड़े कट्टर हैं, उनको कुछ दिन में ख़त्म कर देंगे, भारत के अंदर मुसलमान नहीं रहेंगे। वो सब लोग इतनी चिंता कर रहे हैं भारत के मुसलमानों की कि वो अपनी चिंता करना भूल गए हैं।
भाई साहब मैं बता दूं कि ये मेरा व्यापार जो है बाराबंकी में हिंदुस्तान कार बाज़ार है और यहाँ पर के जो ओनर हैं दानिश खान और रवि नाग चौरसिया जी हैं। अब आप यहीं से अंदाज़ा लगा लिए कि हम सुरक्षित हैं या असुरक्षित हैं। हम अगर असुरक्षित होते तो ये इतना बड़ा कारोबार यहाँ पर साथ में एक हिंदू भाई के मिलके न कर रहे होते। और हमारे स्टाफ में सूरज है, नरेंद्र हैं, राकेश हैं, सभी हिंदू हैं। मैं एक सिर्फ इकलौता यहाँ पर मुस्लिम हूँ और सारे हिंदू भाइयों के बीच में
आप सोचिए कितनी बड़ी बात इन्होंने कही है कि एक हिंदू और एक मुसलमान मिलकर इतना बड़ा कारोबार कर रहे हैं, और ये जब तक आपसी में म्यूचुअल ट्रस्ट नहीं होगा, भरोसा नहीं होगा, भाईचारा नहीं होगा, आप एक साथ कारोबार नहीं कर सकते, एक साथ बिजनेस नहीं कर सकते। आप इनकी बात को, जो पाकिस्तान के मुसलमान हैं, जो पाकिस्तान के लोग हैं, वो सुन रहे हैं तो सुनिए इनकी बातों को। और ये काम जबरदस्ती नहीं करवाया जा सकता, ये जबरदस्ती से नहीं बुलवाया जा सकता। लेकिन आ, मेरा मेरा भी काम है कि मैं इस तरह के वीडियोस अब ज्यादा लेकर आऊंगा जिससे लोगों की सोच बदले। सोच बदलना बहुत जरूरी है।
बिल्कुल सुरक्षित महसूस करता हूँ। बारह बजे रात में मेरे या मेरे परिवार पे किसी तरह के कोई विपत्ति या कोई दिक्कत आती है तो ये मेरे लिए बिल्कुल भगवान हनुमान, भगवान राम मैं मुझे मानते हैं बेचारे, और हनुमान जी की तरह बिल्कुल मेरे लिए समर्पित रहते हैं।
आप वो उनको बताइए कि यहाँ आप त्यौहार मना पाते हैं कि आप धार्मिक स्वतंत्रता है कि नहीं है, यहाँ गवर्नमेंट कोई इंटरफेरेंस तो नहीं करते है आपके ऊपर?
ऐसा कुछ नहीं है। देखिए, कोरोना के लेके जो इस समय जो चल रहा था कि रोड पर जुलूस नहीं निकलेंगे, कोविड नियमों पर पालन करिए, उस समय थोड़ी सी स्थिति पैदा होती, वो भी सभी धर्मों के लिए। अगर यात्राओं पे रोक लगी, किसी धार्मिक कार्यक्रम आयोजन पे रोक लगी, तो हिंदू मुसलमान सब पे लगी। ऐसा नहीं रहा कि मुसलमानों को बैन कर दिया, हिंदुओं को अलाउ कर दिया, तो ऐसा कुछ नहीं है।
दोस्तों, भारत का हर एक मुसलमान पाकिस्तान के लोगों को और वहाँ के गवर्नमेंट को ये बताना चाहता है कि वो भारत के अंदर बहुत सुरक्षित हैं। आप भारत के मुसलमानों के बारे में बिल्कुल चिंता मत करें, आप अपने देश के बारे में चिंता करें। अपनी गवर्नमेंट से आप लोग बोलिए कि आप लोगों के देश के बारे में करें, इकोनॉमी के बारे में बात करें और आपकी शिक्षा के बारे में बात करें। भारत के मुसलमानों के बारे में बात करने के लिए यहाँ की गवर्नमेंट है। हम हिंदू मुस्लिम सब लोग, सिख ईसाई सब लोग आराम से रहते हैं। आप अपने बारे में सोचिए। दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो के साथ में। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, जिससे हमारी आपकी मुलाकात जल्दी जल्दी होती रहे। धन्यवाद।
देखिए वीडियो खत्म हो गया। बहुत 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 अच्छी बात इन्होंने कही कि हम सब मिलकर रहते हैं। मैं एक अपना इंसिडेंट सुनाता हूँ। अभी पिछली बार जब मैं घर गया तो मेरे बड़े वाले बेटे की तबीयत खराब हो गई, पेट में फूड पॉइजनिंग हो गई, ऐसा हो गया वैसा हो गया। तो जब मैं उसे डॉक्टर के पास ले गया तो डॉक्टर परवेज हैं वहाँ के, गोपालगंज के एक बहुत अच्छे डॉक्टर हैं, उनके पास लेकर गया। ऐसा नहीं है कि वहाँ पे हिंदू डॉक्टर नहीं थे, लेकिन मेरे दिमाग में ये बात नहीं आई कि मैं हिंदू के पास दिखाऊं कि मुसलमान के पास दिखाऊं, क्योंकि मेरे हम लोग ऐसा सोचते ही नहीं है। हमें जो डॉक्टर दिखा हम उसके पास चले गए, और उनसे मैं अभी भी जाता हूँ, बातचीत करता हूँ, उन्हीं से बच्चे को दिखाता हूँ। मेरा जो सबसे करीबी दोस्त है वो एक मुसलमान है भाई। <laughs> तो आप लोग को आइडिया नहीं है कि हमारा जो सोशल फैब्रिक जो इंडिया में बुना गया है ना, जो है अभी, वो इतना मजबूत है और सबको मिलाकर मिला बुना हुआ है, तो इतनी आसानी से आप लोगों के चाहने से टूटेगा नहीं। और आप लोगों को लगता है, आप लोगों को जो दिखाया जाता है, आप लोगों को जो जो शो कराया जाता है कि जी आ, इंडिया में मुसलमान तो बस पूछिए मत कि कितने बिल्कुल कैदी बने पड़े हैं। तो ये जवाब आप लोगों ने सुन लिया और ये रैंडम लोगों के जवाब हैं, ये ज़बरदस्ती नहीं कहलवाए गए हैं, ये डरा के धमका के नहीं कहवाए गए हैं, ये पैसे दे के नहीं कहवाए गए हैं। और ये लोग अपने, मैं फिर से कहता हूं कि लोगों को डरा कर आप कब तक रख सकते हो? नहीं रख सकते। और यहां पर तो आपके देश से ज्यादा मुसलमान हैं और यहां पर इतने बड़े बड़े कारोबारी हैं, मैं हमेशा कहता हूं कारोबारी हैं, नौकरी पेशा में हैं, बड़े बड़े पदों पर हैं, आपको अंदाजा ही नहीं है। और ये सारे मुसलमान आप लोगों की बातें सुनकर हंसते हैं कि क्या यार ये बेवकूफ़ाना बातें करते हैं लोग कि यहाँ पे नमाज नहीं पढ़ने दी जाती, तो हमें बकरीद मनाने की छूट नहीं है, हमें कुर्बानी नहीं करने दी जाती। <laughs> इसलिए मैं हंसता हूं। लेकिन पहले मुझे लगता था कि यार कुछ लोग होंगे पाकिस्तान में ऐसा, लेकिन मुझे अब लगता है कि पाकिस्तान में ज्यादातर ऐसे लोग हैं जिनको ये भरोसा है कि जी भारत में मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, भारत में मुसलमानों को नमाज तो पढ़ने ही नहीं दी जाती, भारत में तो उनको ईद बकरीद सेलिब्रेट ही नहीं करने दिया जाता, उनको जेल खाने में बंद करके रखा है। तो भाइयों, यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियोस हैं अलग अलग इलाकों के, मुस्लिम इलाकों के, भारत के अलग अलग शहरों के, राज्यों के, और वो आपको आपके हर तरह के लोग मिलेंगे, मुसलमान भी मिलेंगे आपको, ईसाई भी मिलेंगे आपको, सब सिख भी मिलेंगे और सब बड़े मस्त हैं। तो दोस्तों ऐसा वीडियो मैं और लाता रहूंगा, तो जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।